गाइस, आयुर्वेद कहता है यदि आप यह तीन काम करते हैं तो आप वृद्ध अवस्था में भी जवान नज़र आएंगे। जी हाँ गाइस, मैं आपको कुछ तीन ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ, यदि आप इसको करते रहे तो आप 70-80 साल तक के भी हो जाएंगे, लेकिन आपके चेहरे पर वो खूबसूरती रहेगी, वो चमक रहेगी, वो मजबूती रहेगी, आप जैसे 30 या 35 साल के हैं। जी हाँ फ्रेंड, एक सेकंड भी इस वीडियो का टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत करना, क्योंकि मैं बहुत ही ऐसी तीन चीज़ें बताने वाला हूँ जो कि आपके जीवन में हमेशा काम आने वाली हैं। सबसे पहली चीज़, आपको हफ्ते में एक दिन, फिर चाहे रविवार का दिन हो या बुधवार का दिन हो, इन दोनों दिन में से किसी एक दिन को चूज़ कर लेना। हफ्ते में आपको एक दिन तेल मालिश ज़रूर ही करनी चाहिए। शरीर को पोषण देने का सबसे अच्छा तरीका है। इससे बॉडी का सर्कुलेशन बढ़ता है, मसल्स की कमजोरी दूर होती है, शरीर में ताकत महसूस होती है और हड्डियां मजबूत होती हैं। इसके अलावा तेल मालिश हमारे बालों और हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। इसलिए गाइस आपको तेल मालिश ज़रूर ही करनी चाहिए हफ्ते में एक दिन। गाइस आपको दूसरा काम क्या करना है, नींबू रस। नींबू का एक पीस काटिए, उसका एक छोटा वाला पीस लेकर आप अपनी सब्जी में जो आप खाते हैं उस सब्जी में उसका रस मिलाकर आप खाइए, या फिर आप इसका जूस भी पी सकते हैं। या फिर मैं आपको स्क्रीन पर दिखाई देता हूँ मैं क्या करता हूँ वो आप देख लीजिए। मैं क्या करता हूँ, एक छोटा सा बर्तन लेता हूँ, इसमें पूरे तरीके से मसाले मिक्स करने के बाद नींबू के पीस काट कर उसमें मिला देता हूँ और इसमें मिश्री भी मिला देता हूँ या फिर गुड़ मिला देता हूँ ताकि यह मीठा बन जाए। इनका अचार तैयार करने के बाद मैं अपने पास हमेशा इस अचार को रखता हूँ, डेली खाता हूँ, चाहे फिर वो सर्दी का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो या फिर बरसात का मौसम हो, लेकिन मैं एक या दो अचार डेली खाता हूँ, क्योंकि नींबू का रस किसी भी तरह से हमारे पेट के अंदर चला जाए, इससे आप ये मानिए कि आप हमेशा जवान रहेंगे, सुंदर रहेंगे, आपके अंदर एनर्जी होगी, आप ताकतवर होंगे। और जिन जिनको मोटापा है तो उनको तो यह ज़रूर ही लेना चाहिए। एक गिलास गर्म गुनगुने पानी में आपको दो चार बूंदे नींबू के रस की मिलाकर पीना चाहिए, इससे आपका मोटापा कम होगा, एक्स्ट्रा फैट कम होगा। इसलिए आपको नींबू का सेवन जरूर ही करना चाहिए। तीसरा काम जो कि बेहद ज़रूरी है, जो कि मैं डेली करता हूँ, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ। आयुर्वेदिक में इस चीज़ के लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर लिखा है, इसके बहुत ही ज़्यादा हमें फ़ायदे मिलते हैं। एक गिलास गर्म गुनगुने दूध में आपको कुछ टुकड़े मिश्री के मिला देने हैं ताकि यह मीठा हो जाए। फिर इसको गर्म करने के बाद जब यह ठंडा हो जाए, थोड़ा सा गुनगुना रहे, तब आपको पी लेना चाहिए। चाय कॉफ़ी जितना आप कम कर दें पीना बहुत ही अच्छा रहेगा। आयुर्वेदिक के अनुसार दूध को पौष्टिकता की दृष्टि से एक संपूर्ण आहार माना गया है। इससे हमें कई फायदे मिलने वाले हैं। Protein, calcium, niacin, phosphorus, magnesium, iodine, minerals, fat, ऊर्जा, तरह तरह के हमारे लिए इसके फ़ायदे मिलते हैं। विटामिन बी के अनुसार और विटामिन ए, डी, बहुत ही ज़्यादा ये दूध हमें फ़ायदा पहुंचाता है। हमारी स्किन वृद्ध अवस्था होने के बाद भी हमारी स्किन सुकड़ती नहीं है, हमारी स्किन पर चमक रहती है, ताकतवर हम रहते हैं हमेशा और हमारा चेहरा हमेशा ग्लो करता रहता है। बाल भी बहुत स्ट्रॉन्ग रहते हैं, बालों पर चमक रहती है, सिल्की रहते हैं। इसलिए जितना हो सके आपको आधा गिलास या एक गिलास ज़रूर ही मिश्री वाला दूध पीना चाहिए। मैं इसमें शुगर मिलाने के लिए बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ। मिश्री मिश्री जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, इसमें किसी भी तरह का कोई केमिकल नहीं होता है जो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। आपको इस तरीके की मिश्री ज़रूर ही यूज़ करनी चाहिए। तो गाइस, मैंने जो आपको तीन तरीके बताए हैं, यदि आप इनको अपनाएंगे तो आप हमेशा सुंदर रहेंगे, जवान रहेंगे, वृद्ध अवस्था आपसे कोसों दूर रहेगी। तो आपको ये तीन काम ज़रूर ही करने चाहिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर देना। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर लेना।